नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा का तेईसवां स्थापना दिवस पर Cm Hemant बोले, मजबूत हुआ है लोकतंत्र। Jharkhand विधानसभा का तेईसवां स्थापना दिवस बुधवार को धूमधाम से मनाया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन थे। समारोह की शुरुआत राष्ट्रगान के साथ की गई। इस दौरान मनिका विधायक रामचंद्र सिंह को बिरसा मुंडा उत्कृष्ट विधायक सम्मान से सम्मानित किया गया। इस अवसर पर Cm Hemant सोरेन ने सभा को संबोधित करते हुए कहा है कि हम आज Jharkhand विधानसभा की तेईसवीं वर्षगांठ मना रहे हैं। विधानसभा किसी भी राज्य के लिए जाति धर्म से ऊपर है। यहाँ न सिर्फ आम लोगों के लिए बल्कि पशुओं और पर्यावरण के लिए भी विचार किया जाता है। सभी क्षेत्र के प्रतिनिधि यहाँ किसी उम्मीद के साथ आते हैं, इसीलिए हर विषय पर सही ढंग से चर्चा हो, इसकी जिम्मेदारी सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों की होती है। समय के साथ यहाँ बहुत सारे बदलाव हुए हैं। मुख्यमंत्री श्री सोरेन ने आगे कहा है कि भारत देश दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, इसलिए हम सब आज पंचायत के इस महापर्व को मिलजुल कर मनाएं और इसकी जड़ों को और मजबूत करें। वहीं राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने मनिका विधायक को उत्कृष्ट विधायक चुने जाने पर बधाई दी है। पाकुड़ में एक जनवरी से शुरू होगी धान की खरीदारी। पाकुड़ जिले भर में धान की कटनी शुरू हो गई है। किसान धान को काटकर अपने खेतों में सूखने के लिए छोड़ दिए हैं। जिले के कुछ जगहों में धान की तैयारी भी शुरू कर दी गई है। वहीं दूसरी ओर धान खरीदारी को लेकर सहकारिता विभाग ने प्रारंभिक तैयारी शुरू कर दी है। जिले भर में एक जनवरी से धान की खरीदारी शुरू कर दी जाएगी। इस बार जिले में पचास हजार क्विंटल धान खरीदने का लक्ष्य रखा गया है। खरीदारी विभिन्न लैप्सों के माध्यम से की जाएगी। धान खरीदारी को लेकर Jharkhand राज्य खाद्य एवं असैनिक आपूर्ति निगम लिमिटेड की ओर से मापदंड भी निर्धारित कर दिए गए हैं। मापदंड का पालन पर धान की खरीदारी की जानी है। खरीदारी के लिए बारह लैप्स को अब तक चयनित किया गया है। वहीं लैप्स की संख्या और बढ़ाई जा सकती है। बता दें, धान खरीदारी के लिए मापदंड भी तय किया गया है। धान अधिप्राप्ति केंद्र धान उत्पादक क्षेत्र में अवस्थित हो। केंद्र पर पूर्व में की गई धान अधिप्राप्ति की मात्रा एवं निबंधित किसानों की संख्या अंकित होनी चाहिए। वहीं केंद्र की भंडारण क्षमता उपलब्ध हो। उपलब्ध भंडारण क्षमता की भौतिक स्थिति अच्छी एवं सुरक्षित हो। उत्तरकाशी में फंसे पंद्रह श्रमिकों को हवाई मार्ग से लाएगी Jharkhand सरकार। उत्तराखंड के उत्तरकाशी स्थित सिलक्यारा सुरंग में फंसे Jharkhand के पंद्रह श्रमिकों को Jharkhand सरकार हवाई मार्ग से लाएगी। सुरंग के अंदर कुल इकतालीस मजदूर फंसे हुए हैं, जिनमें से पंद्रह मजदूर Jharkhand के अलग अलग जिलों के हैं। राज्य सरकार के संयुक्त श्रम आयुक्त राजेश प्रसाद ने बताया है कि Jharkhand सरकार की एक टीम उत्तरकाशी में तैयार है। डॉक्टरों द्वारा चिकित्सीय रूप से फिट घोषित किए जाने के बाद श्रमिकों को देहरादून से Ranchi तक हवाई मार्ग से लाया जाएगा।
उत्तरकाशी में सिलक्यारा सुरंग ढहने वाली जगह पर बचाव अभियान तेज हो गया है, जहां 41 मजदूर फंसे हुए हैं। लगभग सड़सठ प्रतिशत ड्रिलिंग पूरी हो चुकी है, जिसमें 45 मीटर तक पाइप डाले गए हैं। Jharkhand मौसम विभाग मौसम विभाग के पूर्वानुमान के तहत 25 नवंबर तक Ranchi समेत आसपास के क्षेत्रों में सुबह में कोहरा या धुंध छाए रहने की संभावना है। इसके बाद आसमान साफ रहेगा। वहीं 26 व 27 नवंबर को आंशिक रूप से बादल छाए रहने की संभावना है। मौसम विभाग के अनुसार राज्य में आगामी पाँच दिनों तक न्यूनतम तापमान में बड़ा परिवर्तन होने की संभावना नहीं है। मौसम शुष्क रहेगा। मंगलवार को Ranchi का अधिकतम तापमान 26.8 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 14.3 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। असंगठित मजदूरों को मिलेंगे तीस हजार रुपये। राज्य की हेमंत सोरेन सरकार ने राज्य के असंगठित क्षेत्र के मजदूरों पर अपनी मेहरबानी की है। बुधवार को कैबिनेट की बैठक में पहले चल रही योजनाओं और सुविधाओं के अतिरिक्त अन्य नए सुविधाएं देने का निर्णय लिया है। सरकार ने निर्णय लिया है कि ऐसे मजदूरों को अब सरकार उपचार आजीविका सहायता योजना से जोड़ेगी। इसके तहत पूर्व से चल रही चिकित्सा सहायता योजना के स्थान पर उपचार आजीविका सहायता योजना चलाई जाए, जिसमें पाँच से या उससे अधिक कार्य दिवसों तक अस्पताल में भर्ती रहने पर इस योजना का लाभ मिलेगा। अकुशल श्रेणी के श्रमिकों के लिए Jharkhand सरकार द्वारा निर्धारित न्यूनतम मजदूरी का भुगतान किया जाएगा और अधिकतम 40 कार्य दिवसों के बराबर राशि का भुगतान डीबीटी के माध्यम से किया जाएगा। एनसीईआरटी की पुस्तकों में अब रामायण महाभारत में बटेगा इतिहास। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत लगातार पुस्तकों और पाठ्यक्रमों में बदलाव किया जा रहा है। इसी बीच राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के एक पैनल ने सोशल साइट के पाठ्यक्रमों में रामायण और महाभारत जैसे विषयों को जोड़ने की अनुशंसा की है। वहीं इतिहास को चार भागों में बांटने और देश का नाम बदलकर भारत और हिंदू जीत रखने की भी अनुशंसा की गई है। इसके लिए एनसीईआरटी के तहत सात सदस्यीय पैनल बनाया गया था। पैनल के अध्यक्ष सी आई इसाक को बनाया गया था। इस संबंध में सी आई इसाक ने बताया है कि रामायण और महाभारत के काव्यों की अनुशंसा के साथ विद्यालयों की दीवारों पर संविधान के प्रस्तावना को स्थानीय भाषा में लिखा छपवाने की भी अनुशंसा की गई है। इसके अलावा इंडियन नॉलेज सिस्टम में वेदों और आयुर्वेद को भी शामिल करने की बात कही गई है। नक्सलियों ने किया 16 से 22 दिसंबर तक भारत बंद का ऐलान। पुलिस की लगातार कार्रवाई से नक्सली बौखलाए हुए हैं। इसी बौखलाहट में उन्होंने 16 से 22 दिसंबर तक भारत बंद का ऐलान किया है। नक्सलियों का कहना है कि इस दौरान वे देशव्यापी प्रचार अभियान चलाएंगे। बता दें, नक्सलियों ने अपने खिलाफ चल रही पुलिस की कार्रवाई के विरोध में भारत बंद का ऐलान किया है। भाकपा माओवादी के केंद्रीय कमेटी के प्रवक्ता अभय के द्वारा पत्र जारी कर भारत बंद का ऐलान किया गया। प्रवक्ता अभय के अनुसार नक्सली 16 से 22 दिसंबर तक देशव्यापी प्रचार आंदोलन अभियान चलाएंगे और 22 दिसंबर को भारत बंद को सफल बनाएंगे।
Hemant कैबिनेट की बैठक में बत्तीस प्रस्ताव पर लगी मुहर। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में प्रोजेक्ट भवन में चल रही कैबिनेट की बैठक खत्म हो गई है। कैबिनेट ने कुल बत्तीस प्रस्तावों पर अपनी मुहर लगा दी है। Hemant कैबिनेट ने फैसला लिया है कि Jharkhand में एससी एसटी अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत दर्ज मामलों की जांच अब इंस्पेक्टर और दरोगा भी कर सकेंगे। पहले सिर्फ डीएसपी स्तर के पुलिस अधिकारी ही ऐसे मामलों की जांच करते थे। वहीं सरकार ने Jharkhand में भूगर्भ जल नीति बनाने का फैसला लिया है। कैबिनेट ने उन्नीस सौ चौरासी सिख विरोधी दंगा में बोकारो के कुल 24 पीड़ितों और आश्रितों को एक पॉइंट दो जीरो करोड़ रुपए भुगतान करने के प्रस्ताव को भी मंजूरी दे दी है। सिख विरोधी दंगा आयोग Ranchi के अध्यक्ष डीपी सिंह की अनुशंसा पर आकस्मिकता निधि से दी गई यह राशि दी जाएगी। जमशेदपुर में सड़क हादसे में किसान की मौत, ग्रामीणों ने किया प्रदर्शन। जमशेदपुर के मानगो से घाटशिला की ओर जाने वाली एनएच तैंतीस पर भिलाई पहाड़ी के पास ट्रेलर की चपेट में आने से किसान चरण बेसरा की मौत हो गई। घटना के बाद ग्रामीणों ने मुआवजा की मांग को लेकर सड़क जाम कर दिया। जगह जगह पर टायर जलाकर प्रदर्शन किया, जिससे एनएच पर लंबा जाम लग गया। एनएच तैंतीस के दोनों तरफ घंटों आवागमन बाधित रहा। घटना की जानकारी पर एमजीएम थाना की पुलिस मौके पर पहुंची, ग्रामीणों से वार्ता किया, लेकिन उचित मुआवजा बिना ग्रामीणों ने जाम हटाने से इनकार कर दिया, शव उठाने से भी इनकार कर दिया। संथाल परगना में बांग्लादेशी घुसपैठ पर केंद्रीय गृह मंत्रालय से जवाब। Jharkhand हाई कोर्ट ने केंद्रीय गृह मंत्रालय से पूछा है कि केंद्र और राज्य सरकार के अफसरों की संयुक्त टीम बनाकर Jharkhand के संथाल परगना इलाके में अवैध प्रवासियों का पता लगाना संभव है या नहीं। कोर्ट ने दो सप्ताह में इस मामले में जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया है। बता दें, संथाल परगना में बांग्लादेशी घुसपैठियों के कारण वहां की डेमोग्राफी पर पड़ रहे प्रतिकूल प्रभाव के मुद्दे पर दायर जनहित याचिका की सुनवाई करते हुए Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र की अध्यक्षता वाली खंडपीठ ने बुधवार को यह निर्देश दिया है। एससी एसटी केस का अनुसंधान अब दरोगा इंस्पेक्टर करेंगे। अब एससी एसटी केस का अनुसंधान राज्य के दरोगा और इंस्पेक्टर कर सकेंगे। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के नेतृत्व में 22 नवंबर को हुई कैबिनेट की बैठक में अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जाति अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत दर्ज केस के अनुसंधान का अधिकार इंस्पेक्टर और दरोगा को देने सहित कुल बत्तीस प्रस्तावों की मंजूरी प्रदान की गई। कैबिनेट सचिव वंदना डाडेल ने जानकारी देते हुए कहा है कि एससी एसटी केस का अनुसंधान वर्तमान समय में डीएसपी स्तर के 106 अधिकारी को करने का अधिकार था, मगर इस प्रस्ताव की मंजूरी मिलने के बाद दरोगा और इंस्पेक्टर को भी अनुसंधान का अधिकार प्राप्त होगा। इसके अलावा कैबिनेट ने उन्नीस सौ चौरासी सिख विरोधी दंगा में बोकारो के कुल 24 पीड़ितों और आश्रितों को मुआवजा देने की स्वीकृति प्रदान की है।
Jharkhand में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए पीएचडी की अनिवार्यता खत्म। राज्य मंत्रिपरिषद की बुधवार को हुई बैठक में असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए पीएचडी की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया गया है। नेट और जेट पास अभ्यर्थी इस पद के लिए आवेदन कर सकेंगे। यह निर्णय हाल में यूजीसी की ओर से जारी निर्देश के आलोक में लिया गया। कैबिनेट की बैठक में कुल बत्तीस प्रस्तावों को स्वीकृति प्रदान की गई। इसमें आधा दर्जन के करीब सड़कों के मजबूतीकरण और पुनर्निर्माण का प्रस्ताव भी शामिल है। Jharkhand में जेल प्रशासन कैदी गठजोड़ तोड़ने की कवायद। Jharkhand में कैदी व जेल प्रशासन के गठजोड़ को तोड़ने की कवायद शुरू हो चुकी है। लगातार मिल रही जेलों में अवैध गतिविधियों की सूचनाओं के बाद राज्य सरकार के निर्देश पर 16 जेल अधीक्षकों व छह जेलरों का तबादला किया गया। इससे संबंधित अधिसूचना बुधवार को जारी कर दी गई। सूचना है कि बहुत जल्द जेलों में निचले स्तर पर भी तबादले होंगे, इसकी तैयारी चल रही है। इसके साथ ही सभी जिलों के उपायुक्तों को भी यह निर्देश दिया गया है कि वे बीचों बीच में जेलों में औचक छापेमारी करें ताकि जेल प्रशासन व कैदी के बीच बने हुए गठजोड़ को तोड़ा जा सके। धीरेन्द्र शास्त्री को प्रवचन के लिए Jharkhand में नहीं मिली अनुमति। Jharkhand के धनबाद जिले में बागेश्वर धाम पीठाधीश्वर धीरेन्द्र शास्त्री का तीन दिवसीय प्रवचन कार्यक्रम को अनुमति देने से इनकार कर दिया है। अनुमति न मिलने की वजह से यह कार्यक्रम फिलहाल स्थगित कर दिया गया। इस कार्यक्रम का आयोजन चिटाही के श्री रामराज मंदिर ट्रस्ट की ओर से दो से लेकर चार दिसंबर तक किया जाना था, लेकिन यह अनिश्चित काल के लिए टल गया है। ट्रस्ट के प्रमुख और बाघमारा क्षेत्र के बीजेपी विधायक ढोलू महतो ने कहा है कि इस कार्यक्रम को लेकर क्षेत्र की जनता ने श्रद्धा और गजब का उत्साह बना हुआ था। हालांकि राज्य सरकार और जिला प्रशासन के असहयोगात्मक रुख के कारण इसे स्थगित करना पड़ा है। धर्म कर्म के कार्यों को अनुमति देने से रोकना बेहद दुर्भाग्यजनक है। उन्होंने कहा है कि इस मामले को लेकर वे कोर्ट की शरण में जाएंगे। साहिबगंज एसपी को ईडी ने भेजा दूसरा समन। Jharkhand के साहिबगंज जिले के पुलिस अधीक्षक नौशाद आलम को ईडी के द्वारा दूसरा समन जारी कर दिया गया है। ईडी ने बुधवार की शाम दूसरा समन जारी करते हुए अब नौशाद आलम को 28 नवंबर को ईडी के जोनल कार्यालय में हाजिर होने का निर्देश जारी किया है। गौरतलब है कि ईडी के गवाह विजय हांसदा को प्रभावित करने के मामले में साहिबगंज एसपी नौशाद आलम बुधवार को ईडी के Ranchi जोनल ऑफिस में हाजिर नहीं हुए थे, जिसके बाद ईडी ने उन्हें दोबारा समन भेज दिया है। दूसरे समन में उन्होंने 28 नवंबर को दिन के 11 बजे तक ईडी के Ranchi जोनल ऑफिस में उपस्थित होने को कहा गया है। पहले समन पर बुधवार को साहिबगंज एसपी दिन के साढ़े ग्यारह बजे तक ईडी कार्यालय नहीं पहुंचे थे।
Jharkhand में एक लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ेगा जेएमएम। Jharkhand में चल रही Hemant सरकार के बीच सीटों के बंटवारे को लेकर राजनीतिक घमासान मचा हुआ है। कांग्रेस और राजद लगातार अपने सीटों का दावा ठोक रही है। ऐसे में झामुमो के लिए परेशानी बढ़ रही है। सबसे बड़ी बात यह है कि सहयोगी दलों के बयानों को रोक पाने में झामुमो अभी तक फेल ही दिख रहा है। बता दें, Jharkhand में चल रही Hemant सरकार के सहयोगी दलों ने जो रणनीति तैयार की है, उसके अनुसार लोकसभा चुनाव में Hemant सोरेन की पार्टी Jharkhand मुक्ति मोर्चा एक सीट पर चुनाव लड़ेगी। Jharkhand की राजनीति में सीट बंटवारे को लेकर के जिस तरीके से Hemant गठबंधन के सहयोगियों ने सीटों का ऐलान किया है, उसे चौदह लोकसभा सीटों वाले राज्य में सिर्फ एक सीट ही बच रही है, जो Jharkhand मुक्ति मोर्चा के खाते में जाएगी। सरकारी जमीन पर अवैध कब्जा करने के आरोप में अंबा प्रसाद पर मामला दर्ज। Jharkhand के पूर्व मंत्री योगेंद्र साव, बड़कागांव विधायक अंबा प्रसाद पर खास महल जमीन पर कब्जा किए जाने के आरोप में बड़ा बाजार थाना हजारीबाग में मामला दर्ज किया गया। सदर सीओ शशि भूषण सिंह के आवेदन पर यह मामला दर्ज हुआ है। सदर सीओ शशि भूषण सिंह ने बताया है कि हजारीबाग शहरी क्षेत्र हुरहुरा थाना संख्या एक सौ सत्तावन, भवन पट्टा होल्डिंग संख्या तीन सौ दो, प्लॉट संख्या आठ सौ बहत्तर, बारह सौ पैंतीस, कुल रकबा पचास डिसमिल खास महल की जमीन है। जमीन पर अवैध रूप से चारदीवारी निर्माण करने की सूचना पर ग्यारह नवंबर को पूर्व मंत्री योगेंद्र साव को नोटिस किया गया था। अवैध निर्माण कार्य को रोक दिया गया था। वहीं 22 नवंबर को सदर अंचल में इसका पक्ष रखने को कहा गया था। इसी बीच छठ पूजा अवकाश के दौरान उन्होंने 50 डिसमिल जमीन पर अवैध रूप से चारदीवारी निर्माण करा लिया है। धन्यवाद।